क्या दोस्तों आपका पाचन खराब रहता है या आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी है या शरीर में खून की कमी है और आपकी इम्यूनिटी कमजोर है और आप जल्दी जल्दी से सर्दी खांसी जैसी इन बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे जो लाखों रोगों की सिर्फ एक दवा है। और यदि आप इस चीज को खाएंगे तो दोस्तों बड़े से बड़ा रोग भी घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा और ये आपकी एडी से लेकर चोटी तक के शरीर के हर रोग का इलाज करने की क्षमता इस नुस्खे के पास या इस चीज के पास है। और दोस्तों ये चीज भी आपको अपने आसपास ही बड़ी आसानी से मिल जाएगी और आपको इन सर्दियों में इसका सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं शकरकंद की। शकरकंदी इसको कई जगह बोलते हैं, आपके वहां पर इसको क्या नाम से बोलते हैं आप हमें जरूर बताएं। इंग्लिश में इसको स्वीट पोटैटो बोलते हैं। दोस्तों आपको सर्दियों में शकरकंदी बेचने वाले हर जगह मिल जाएंगे और ये है ही इतनी स्वादिष्ट कि हमारा इसको खाते खाते मन ही नहीं भरता। दोस्तों ठंड के मौसम में आपको इस शकरकंदी को जरूर खाना चाहिए। शकरकंदी में मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। इसमें विटामिन ए और विटामिन सी बहुत अधिक मात्रा में होता है। दोस्तों इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी कम होता है, इसलिए इसको डायबिटीज के मरीज भी खा सकते हैं। शकरकंद में विटामिन ए और बीटा कैरोटीन भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे आपकी आंखें सही रहती हैं। दोस्तों शकरकंद में आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने वाले गुण भी होते हैं। दोस्तों इसमें फाइबर मौजूद होता है जो आपको कब्ज जैसी बीमारियों से बचा कर रखता है। यदि आपको डायबिटीज की समस्या है तब आपको सेवन करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों एक शोध के अनुसार शकरकंद में पाए जाने वाले फ्लेवोनाइड रक्त में मौजूद ग्लूकोज के स्तर को कंट्रोल करने का काम करते हैं। और वैसे भी दोस्तों आपको इसका सेवन करना चाहिए। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है जो आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है, खासकर डायबिटीज के रोगियों के लिए। दोस्तों यदि आप अपने पाचन को मजबूत करना चाहते हैं तब भी आपको इसका सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है और फाइबर के सेवन से आपको कब्ज जैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता, आप पाचन के रोगों से बचे रहते हैं। यदि हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर हो तो सर्दी जुकाम जैसी कई बीमारियां हमारे शरीर को लग जाती हैं। इन सब बीमारियों से निपटने के लिए हमें चाहिए कि हम अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएं। और दोस्तों शकरकंदी में ऐसे गुण पाए जाते हैं जिसका सेवन करके आप अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आपके हृदय के लिए भी शकरकंदी बहुत अधिक फायदेमंद है, क्योंकि इसमें पोटासियम, सोडियम और कैल्शियम जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो आपके ब्लड क्लोटिंग बनने को रोकते हैं, जिससे कि आपको दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ता। अस्थमा से जूझ रहे लोगों के लिए भी शकरकंदी का सेवन बेहद अधिक फायदेमंद है, क्योंकि शकरकंदी में कैरोटीन नामक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो अस्थमा जैसी श्वास बीमारियों से लड़ने में बहुत अधिक लाभकारी है। दोस्तों, इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है और कैल्शियम की कमी के कारण हमें हड्डियों के दर्द, जोड़ों के दर्द का सामना करना पड़ता है। इसलिए यदि आप इस प्रकार के किसी भी दर्द से बचना चाहते हैं तो आपको शकरकंदी का सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों, गठिया ऐसी स्थिति है जो जोड़ों में दर्द और सूजन का कारण बनती है। दोस्तों, जिन लोगों को गठिया है उन मरीजों के लिए शकरकंद बेहद अधिक फायदेमंद है, क्योंकि दोस्तों एक शोध के अनुसार शकरकंद में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी आर्थराइटिस गुण होते हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण सूजन और दर्द को रोकने में मदद करते हैं, जबकि एंटी आर्थराइटिस गुण गठिया के इलाज में बेहद अधिक प्रभावी हैं। यदि आप आंखों की देखभाल करना चाहते हैं, आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं, तब भी आपको शकरकंद का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में आपकी मदद करती हैं। यदि आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं दोस्तों, तब भी आप शकरकंद का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटी ओबेसिटी गुण होते हैं जो आपके मोटापे को कम करने के लिए जाने जाती हैं। त्वचा की देखभाल के लिए भी आप शकरकंद का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इससे आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आती और आपके चेहरे की चमक हमेशा बरकरार रहती है। तो देखा दोस्तों, शकरकंद है कितनी चमत्कारी और आपने इसको भूनकर इसका सेवन करना है। यदि आप इसको भूनने की नई विधि जानना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल कुकिंग विद हेल्थ को सब्सक्राइब कर सकते हैं या उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से देख सकते हैं कि शकरकंद को कैसे आप बड़ी ही आसानी से भून सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।